नमस्वार मैं श्वेता आपका जन ही तैशी में स्वागत करती हूँ जन जन की बात जन ही तैशी के साथ तो चलिए रुख करते हैं आज की प्रमुक खबर पर बांगलादेश में आज आम चुनाब करेब बोटिंग हो रही है प्रधान मंतरी शेख हसीना की सतरूड अवामी लीक का लगातार चौथी बार जीतना लगभग तैमाना जा रहा है पूर प्रधान मंतरी खालिदा जिया की मोखे विपक्षी बांगलादेश नेशन लिष्ट पार्टी ने चुनाब का वहिस्कार किया है देश भर में लागभग आठ लाग पुलिस अर्दसैनिक बल और पुलिस साहयक ब्रविवार को मतदान केंद्रों की सुरक्षा में चुनाब सी पहले शेक हसीना ने भारत के लिए एक संदेश साजा किया उन्होंने भारत की साथ मैत्री पूर्ण संबन्द पर खुशी जाहिर करते हुए कहा कि हम बांगलादेश भागशाली है कि हमें भारत जैसा विश्वसनी मित्र मिला है उन्होंने सन 1971 में मुक्ती संग की दोरान भारत की समर्थन का भी जेकर किया उनकी सरकार ने देश में लोकतंद्र किया मजबूत शेक हसीना पी एम हसीना ने 1975 में अपनी परिवार के नरसंगहार को याद करते हुए कहा हम वर्सों तक भारत में शरण ली इसके बाद हम बांगलादेश वापस लोट आए औ और अवामी ली को दोबारा ख़ड़ा किया शेक हसीना ने देश के विकास के लिए लोकतंद्र के महत्त पर जोर दिया और कहा कि उनकी सरकार ने पिछले वर्सों में लोगों के लोकतंद्रिक अधिकारों को मजबूत किया है शेक हसीना ने आगे कहा हमारा देश और स्वतंत्र है हमारी आबादी बहुत बड़ी है हमने लोगों को लोगतंत्रिक अधिकार इस्थापित किये हैं मैं यह सुनिशित करना चाहती हूं कि इस देश में लोगतंत्र जारी रहना चाहिए और लोगतंत्र के बिना आप कोई विकास नहीं कर सकते हम 2009 से 2023 तक एक दीर लोगतंत्रिक प्रणाली है यही करण है कि बांगला देश ने इतनी बड़ी उपलब्दी हासिल की है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिरोगे आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमशकार आदेते रहे जन ही तैशी जन जन की बात जन ही तैशी के साथ